जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कार्तिक मास की अमावस्या को होता है दीपावली का त्यौहार, यानी कि दीपों का त्यौहार। जब हमारे श्री राम जी लंका पर विजय प्राप्त करके अयोध्या वापस आए थे, तब अयोध्या वासियों ने उनके जीत की खुशी में पूरी अयोध्या में दीप जलाए थे, जिसकी वजह से हम अयोध्या में नहीं पूरे देश में हम दीपों से अपने घर को जगमगाते हैं और अपने देश को जगमगाते हैं। लेकिन दीपावली के दिन हमारे पास कौन-कौन सी सामग्री होनी चाहिए पूजा के समय, वो हम जान लेते हैं इस छोटी सी वीडियो में, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी कुछ कमी रह गई तो हमें पूरे साल यही रहेगा कि काश हम कोई वीडियो देख लेते जिससे कि हमारी जो पूजा है वो उसमें ये सामान छूट गया। तो ध्यान से देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अगर नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। यहाँ पर बात करते हैं कि हमें दीपावली के दिन जब लक्ष्मी पूजन हो तो उसके लिए हमें क्या चाहिए। देखिए, सबसे पहले आप एक लाल कलर का कपड़ा ले लीजिएगा, आसन वगैरह। उसके साथ साथ आपको अगर आपके घर में पूजा पाठ होती है तो आपके यहाँ ज़रूर से चौकी होगी, चौकी नहीं है तो जो भी पटा है उस पर आप आसन लगा सकते हैं। उसके बाद माता लक्ष्मी की जो आप प्रतिमा लेकर आए हैं, श्री गणेश जी, लक्ष्मी माता और सरस्वती मैया की लेकर आए हैं तो अति उत्तम है, नहीं तो लक्ष्मी गणेश के तो लाना ही है, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखें। उसके बाद आपको एक कलश पूजन, अगर आप कलश स्थापना करते हैं तो आपको एक नारियल चाहिए रहेगा, आम के पत्ते चाहिए रहेंगे, क्योंकि आम के पत्ते जो हैं वो कलश स्थापना कलश में रखने के लिए होंगे और साथ ही साथ उसमें हम बंदरबार भी बनाएंगे। अब हमारे पास सात प्रकार के अनाज थे तो हमने अनाज रख लिए, जिसमें कि जौ है, चना, चना नहीं है, हाँ सॉरी, जौ है, चना है, चावल है, गेहूं है और मूंग, सजी मूंग है और उसके साथ साथ धनिया है। माता लक्ष्मी को धनिया अति प्रिय है तो धनिया ज़रूर से लेकर आए। खील बतासा है, सोना चांदी जो भी आपके घर में आभूषण है वो आप ज़रूर से ले, ले लीजिएगा, जिसकी भी पूजा करना चाहते हैं। अगर नया कोई धनतेरस पर खरीदा है तो वो आप ले लीजिएगा। अब यहाँ पर पान के पत्ते लिए हैं मैंने, जनेऊ लिया है, हल्दी की सात गांठ ली है, मौली ली है वस्त्र स्वरूप और माता की चुनरी भी ली है। अब यहाँ पर पान के पत्ते भी लिए हैं क्योंकि पान के पत्ते पर हमें भोग लगाना है माता का। अब मिष्ठान के लिए आपने जो भी बनाया हो वो भी आपको चाहिए रहेगा। पीले चावल आप पहले से ही हल्दी में करके रखिएगा। माता को प्रसन्न करने के लिए हमें कमल के पुष्प चढ़ाना अति उत्तम माना जाता है, लेकिन कमल के पुष्प पुष्प नहीं मिल पाते हैं, किसी किसी को ही मिलते हैं, तो ऐसे में आप कमल गट्टा माता को विशेष प्रिय है, माता की कृपा पाना चाहते हैं तो आप कमल गट्टा सात या पाँच जरूर चढ़ाएं। अब यहाँ पर रंग बिरंगे फूल जो भी आपके पास हैं, जैसे कि गुलाब के फूल मिल जाएं तो, गेंदे के फूल मिल जाए तो आप लीजिए। मौसमी फल जो भी आपके यहाँ हो वो आप ले लीजिएगा, खरीद लीजिएगा। उसके साथ अब आपको क्या चाहिए, शहद। शहद भी चाहिए क्योंकि पान के पत्ते पर हम शहद का भोग लगाते हैं माता लक्ष्मी को। इसके बाद जो भी दीपक हैं आपके घर में वो दीपक लेने हैं। आटे का दीपक भी बनाना है, अगर आप बना सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो जो दीपक आप मिट्टी के लेके आए हैं, नए लेकर आए हैं तो नए, नहीं तो पुराने कोई कोई पुराने भी दीपक प्रज्वलित करता है तो अगर आपके यहाँ जैसी भी परंपरा है उस प्रकार से कीजिएगा। हो सके तो नए पांच दीपक कम से कम लेकर आइएगा। साथ ही आपको यहाँ पर एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है जो कि पूरी रात जलता है। किसी के यहाँ सरसों के तेल का जलता है, किसी के यहाँ घी का जलता है, तो वो आप अपनी परंपरा के अनुसार देख लीजिएगा। और यहाँ पर कुल्हड़ जो कि इसमें हम खील बतासा भर के रखते हैं, लड्डू का भोग लगाते हैं श्री गणेश जी को। माता की चरण पादुका यानी कि माता की ये जो पैर के निशान है ये भी हम दो जोड़ी लेकर आएंगे, दरवाजे के मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ लगाएंगे, जिससे कि माता लक्ष्मी हमारे घर में आए और हमें धन वैभव और समृद्धि देकर जाएं, यानी कि माता को प्रसन्न करना है। अब यहाँ पर कुमकुम ले लिया है मैंने, सिंदूर ले लिया है, इत्र ले लिया है, क्योंकि माता को सुगंध बहुत प्रिय है, इत्र बहुत प्रिय है, क्योंकि जो शुक्र होता है वो भी इत्र का ही एक अवतार होता है। तो हमें धन संपदा चाहिए तो इत्र जरूरी है। कलश लेना है, जो भी कलश में स्थापना करेंगे वो कलश लेनी है, और साथ ही जो भोग लगाएंगे हम उसमें जल हम चढ़ाएंगे, वो जल के लिए भी एक लोटा चाहिए। साथ ही देसी घी अगर आपके घर में है, गाय के शुद्ध देसी घी है तो वो अति उत्तम है, नहीं तो जो भी पूजा में आपका घी चलता है वो आप घी ले लीजिएगा। सरसों के तेल का कोई भी बॉटल ले लीजिएगा। कपूर की आरती बहुत ज़रूरी होती है, तो कपूर और धूप ज़रूर से रखें, क्योंकि धूप सुगंध के लिए होती है और धूप दीप नैवेद्य आरती करनी ही होती है, जिससे कि संपूर्ण आरती मानी जाती है। अब यहाँ पर देखिए मेरे पास चांदी के लक्ष्मी गणेश जी हैं, तो हम इनको भी पूजा में शामिल करेंगे। अगर आपके घर में है ऐसा कुछ तो आप ज़रूर से सम्मिलित कीजिए। अगर आपने धनतेरस पर कुछ नया खरीदा है सोना चांदी, तो उसकी भी पूजा अवश्य रूप से कीजिएगा। अब यहाँ पर जो मुख्य है वो है झाड़ू, क्योंकि माता लक्ष्मी का निवास होता है झाड़ू में। जब भी हम बोलते हैं कि झाड़ू में पैर मत मारो, क्योंकि ये माता लक्ष्मी का निवास है इसमें, तो झाड़ू की भी पूजा करते हैं। ये हम धनतेरस पर खरीदते हैं। अगर आपने नहीं खरीदी है तो अभी भी आपके पास दो दिन का टाइम है, आप ज़रूर से खरीद लीजिएगा। उसके बाद आप जो भी पूजा में दक्षिणा देना चाहते हैं, जो भी चढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि सब कुछ माता का ही है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, सब माता का ही है, लेकिन फिर भी हम चढ़ाते हैं अपनी श्रद्धा अनुसार। माता से क्षमा मांगे, जो भी गलती हुई हो उसकी माफ़ी लें। और ये है सामग्री, कोई भी सामग्री रह गई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।